एटोमिक और हाइडोजन वों कुछ ऐसे वों जो लाखों लोगों की जान लेने के लिए काफी हैं ऐसे वों जो किसी भी चिटी को डेस्ट्रॉई कर सकते हैं कुछ ऐसे वों जो की बहुत ज़ाद तवाही ला सकते हैं तो आज आपने वीडियों देखे रहें और मैं आपको इनके बारे में डेटेल में समझाऊँगा कि आखिर कार्या है काम कैसे करते हैं तो लेट्स एक्सप्लोर तो एटोमिक और हाइडोजन वों के बारे में बात करने से पछले हैं मैं आपको एक बेसिक नॉलज़ देना चाहता हूं आप जानते ही होंगे जैसे कि कोई एटाम है उसके अंदर इलेक्ट्रोन प्रोट्रोन न्यूट्रोन यह सारी चीज़ें पाई जाती है नूकलियस भी पाई जाता है नूकलियस जो है वह एक पोजिटिव ली चार्ज होता है एलेक्ट्रोन जो है वह नेगिटिव ली चार्ज होते हैं एलेक्ट्रोन नूकलियस के चारों साइट एक फिक्स्ट औरविट पर रेवालिशन और रोटेशन करते रहते हैं अब इसके बारे में जानने के बाद में आपको यह वर चीज के बारे में बताना चाहूं जिसका नाम है रिडियो अक्टिविटी तरसल होती है कि जो हैवियर एलिमेंट से सबोस कीजिए यूरेनियम यूरेनियम का जो मास नंबर होगा है 235 है अब मास नंबर का मतना होता है उस एलिमेंट में जैसे हाइडोजन है उसका मास नंबर है उसमें नंबर ऑफ नूट्रोंस प्लस नंबर ऑफ प्रोटोंस का सम मिलाके किसी एलिमेंट का मास नंबर बनता है अब जो यूरेनियम है उस इतने ज्यादा इतना किसी nudus के इंदर होने के कारण उनमे एक प्रोटौन प्रोटौन रीपलसन होने लगता है और जो नुकलियस है वाई एक बाइंडिंग एनर्शी से बाइंड रहता है लेकिन प्रोटोन प्रोटोन रिपल्सन की वज़ाए से वाई जो नुकलियस है वाई डेस्ट्रॉई हो जाता है तो इस फिनोमेना को हम रेडियो एक्टिविटी कहते हैं और जब यह नुकलियस डे रेडियेशन निकलते हैं जैसे की अलफा बीटा गामा बॉजिट्र नुट्रॉन कई तरह की रेडियेशन और पार्टिकल्स निकलते हैं किसी केमिकल रियक्शन की वज़ए से तो इसी फिनोमेना पर आपको एटोमिक और हाइडोजन बारे में भी जान लेते हैं तो चलिए हैं कि सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं एक बॉजम के बारे में अधिम नुकलियाई जैसे की यूरेनियम है जब वह है रियक्शन करके दो चोटी नुकलियाई में टूट जाता है तो इसमें से इतिनी जादा है एक रिलीज होती है कि वहां कि एक सिटी को तबाग कर सक आप स्क्रीन पर एक रियक्षिन देख पा रहे होंगा यूरेनियम 235 यूरेनियम का यह आइसोटोप दरसल जिसमें एट्विंग नंबर तो से लेकिन मास नंबर डिफरेंट है उसे आइसोटोप कहते हैं अब आप इसकी रियक्षिन जब नूट्रों से कराते हैं तो यूरेन नुक्लियाई के साथ दो या तीन नूट्रों से लीज होते हैं अब इस रियक्षिन का यूज जो है वह है पावर प्लांट बगएरा में यूस किया जाता है इसमें होता है कि यह जो नूट्रों से लीज हुए है यह जाकि यूरेनियम 235 की सेंपल पर वापस अटेक करते है और बापस और नूट्रों से लीज होते हैं और फिर फिर से वो नूट्रों से यूरेनियम 235 की सेंपल पर टेक करते हूं और और नूट्रों से लीज होते हैं यह चलती जाती है और इस रियक्षिन को रोकने के लिए कैडमियम रॉट्स का यूज किया जाता है क्योंकि जो क और 265 पर सेंपल पर टेकनिक कर पाएं जिससे यह रीक्षन रोख सकती है तो इस रीक्षन का यूज़ दरसल एटविक बॉम में होता है एटूमिकॉल बॉम में भी सिन तरह की रियक्षन होती है और इसमें से इतनी ज़ादा एनरजी रिलीज होती है कि एक सिटी को दबा कर सकती है और लाखों लोगों की जान ले सकती है जो हिरोसिया और नागसागी पर बॉम गराता है आटमिक बॉम ता जैसा कि आपको पता ही होगा तो इस पूरे फिनोमेना को हम नुकलियर फिजन कहते हैं और नुकलियर फिजन पर एक बॉम काम करता है अब हम दूसरे नमबर पर बात कर लेते हैं हाइडोजन बॉम के बारे में हाइडोजन बॉम में दरसल होता कहा है जब एक दो छोटे लाइटी नुकलियाई फ्यूज कराके एक हैबी नुकलियाई में कर्णबर्ट किये जाते हैं तो इसमें से इतनी ज़्यादा डिवास स्टेशन में एनर्जी निकलती है कि एस डी को क्या एक पूरी स्टेट को तबा कर सकती है कैनि कई माल में या है लोगों की जान ले सकती है लाउं करों लाउं की जान ले सकती है याह एतने जाद referee येशन पगारा निकलते है अब इसका भी आम लोग एक एक जामपल ले लेते हैं जैसे की हाइडोजन है hydrogen का एक isotope है deuterium और यह isotope है deuterium अब इसमें होता क्या है कि यह दोनों react करकि जब helium में convert होते हूं और साथ में एक neutron release करते हैं इसमें इतनी ज़्यादा energy release होती है कि मैं जैसा कि आपको बता चुका हूं कि एक पूरी state को भी तबा कर सकती है तो इस तरह से hydrogen bomb काम करता है इसमें दो छोटे नुकलियाई बड़े हैवी नुकलियाई में कनवर्ट होते हैं और इस फिनोमेना को हम nuclear fusion कहते हैं तो मैं अब आपको बता देता हूं कि atomic और hydrogen bomb में से कौन सा bomb सबसे जादे तबाही ला सकता है तो जैसा कि आपको पूरे discussion के बाद पता ही चल गया होगा hydrogen bomb सबसे जादे तबाही ला सकता है क्योंकि जो hydrogen bomb है अगर वो किसी city पर गराए गया तो इसका मतलब है एक लाग किलोटन्स आप TNT उस city पर गराए गया है लेकिन अगर atom bomb गराए गया है तो इसका मतलब है सिर्फ 10,000 किलोटन्स आप TNT गरा गया यानि hydrogen bomb कितना जादा तबाही ला सकता है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखके बताए कि आपको hydrogen और atom bomb के बारे इतना detail में बताता मेरे spectrum चैनल को subscribe करना भी मत भूलेगा करना भी मत भूलेगा